लाइव News, खबर तो पक्की है।
नमस्कार, मैं शंभू कुमार, आप देख रहे हैं लाइव 24 News. मेरे साथ आज नवीन सर हैं, the platform के फाउंडर एंड डायरेक्टर हैं। हम इनसे बात करेंगे क्योंकि शिक्षक बहाली को लेकर जो एग्जाम हुआ उस एग्जाम को लेकर कई सारे विवाद हो आ रहे हैं। इनके पास कई सारे कॉल आते हैं, विद्यार्थी इन पर आशा आगे कॉल करते हैं। सर, पर सबसे पहले कि जो विद्यार्थी आपके पास समस्याएं लेकर कॉल करते हैं, क्या-क्या समस्याएं आ रही हैं पिछले वाले एग्जाम से और इस एग्जाम में?
और सबसे पहले तो आपको धन्यवाद। और अभी देखेंगे कि B P S C T R E two point zero जो एग्ज़ाम हुई है, लगातार स्टूडेंट हाल के दिनों में परेशान चल रहे हैं।
जी।
परेशान इस बात को लेकर के कि कई तरीके के समस्या स्टूडेंट के पास में है और अलग-अलग तरह के कॉल आते हैं।
जी।
जैसे सबसे पहले तो मल्टीपल रिजल्ट देने वाली बात है।
जी।
एक मुख्य मुद्दा है कि एक ही छात्र का एक जगह से एक से ज़्यादा रिजल्ट क्यों?
क्यों है?
क्योंकि अगर मान लीजिए कि एक रिजल्ट पर ही कंफर्म कर दिया जाता, पोस्ट ऑफ प्रीफरेंस जिस तरीके से लिया जाता है, तो ऊपर से नीचे के क्रम में स्वाभाविक है स्टूडेंट उसमें पोस्ट ऑफ प्रीफरेंस देंगे।
जी। जी। जी, जी।
अगर आप अलेवन ट्वेल्थ का पहला प्रीफरेंस कोई बच्चा दिया है तो उसका पहले वेरिफिकेशन करवा के जिनका भी चयन वहाँ पर होता है तो वहीं पर उसको लॉक कर दिया जाए।
तो दूसरों को मौका मिल जाए।
हाँ, तब नीचे में दूसरे स्टूडेंट को उसके जगह पर तीन जगह रिजल्ट नहीं आएगी और दूसरे बच्चों को मौका मिल पाएगा।
जी। ये रीजन, मेन रीजन है।
तो हाँ, तो इसमें अधिक से अधिक छात्रों का उद्धार हो सकता है, भला हो सकता है, मैक्सिमम छात्रों का एडजस्टमेंट होता है।
हाँ। जी, जी। जी।
तो माननीय चेयरमैन सर भी यही बात बोलते हैं, लेकिन उनका तरीका अलग होता है।
हम्म। हम्म, हम्म।
वो बोलते हैं कि इस प्रोसेस में अधिक से अधिक समय लगता है।
हम्म।
तो अगर अधिक से अधिक समय लग करके भी मैक्सिमम छात्रों को संतुष्टि होती है तो मेरे ख्याल से तो इसमें बुराई नहीं होनी चाहिए।
हम्म। जी, जी।
क्योंकि आप देखेंगे कि सप्लीमेंट्री रिजल्ट देने की बातें की जाती है तो बाद में जितनी संख्या में रिजल्ट आनी चाहिए उतनी संख्या में संभवतः रिजल्ट नहीं आ पाती है, जिससे साथ छात्र असंतुष्ट रहते हैं।
जी।
और इसी को मुद्दे बना करके कल एक महा ट्विटर कैंपेन था 20 तारीख को 10 बजे से, एक लाख बारह हजार बच्चे ट्वीट किए उसमें, जो कि राज राज्य लेवल पर वो अच्छी खासी संख्या हुई और नंबर वन बिहार में वो ट्रेंड किया।
जी, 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 जी। जी। ट्रेंड किया, जी।
हाँ, और राष्ट्रीय स्तर पर भी ट्रेंड में, ट्रेंडिंग में वो पोजीशन रहा।
जी, जी।
तो आप समझ सकते हैं कि इतने सारे स्टूडेंट जब लगातार, हाँ, उस मुद्दे के लिए वन कैंडिडेट वन सीट वाले मुद्दे के लिए जब इतने सारे बच्चे ट्वीट किए हैं तो हमको ऐसा प्रतीत होता है कि संबंधित महकमा, शिक्षा विभाग, BPSC, माननीय चेयरमैन सर या माननीय मुख्यमंत्री, उप मुख्यमंत्री का निश्चित रूप से ध्यान इस पर आकृष्ट हुआ होगा और संभवतः इसके बारे में कुछ पॉजिटिव न्यूज निकल करके आए।
उस मुद्दे के लिए, उस मुद्दे के लिए। वन सीट, जी। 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 जी, जी।
अगर नहीं पॉजिटिव न्यूज आती है तो हम उम्मीद करते हैं कि एक दिन ट्विटर कैंपेन से मे बी की काम ना चले और अल्टरनेट करके लगातार छात्रों को अपनी बातों को बड़े, चूँकि ये ऐसा platform हो गया है अभी जो बच्चे कैंपेन चलाते हैं तो ये उचित मांग अपने तरीके से रखने का एक बेस्ट फोरम है। कहीं कोई हिंसा वाली बात नहीं, बेहतर वे में अपनी बातों को।
जब ट्रेंडिंग इतने लोगों की हो रही है, इतने विद्यार्थियों की, तो ये तो जायज़ मांग है विद्यार्थियों की,
ये हंड्रेड टेन परसेंट जायज़ मांग है,
और सरकार को इस बात पर दखल करना चाहिए।
ध्यान देना ही चाहिए। इसके अलावे भी अगर आप देखेंगे तो बहुत सारे भटकाव वाले मुद्दे रहे। अभी आप देखेंगे कि BPSC की तरफ से इतने लगातार नोटिस पे नोटिस आती है कि छात्र कंफ्यूज हो गए हैं। लगता है कि छात्रों को हमको मेंटल टॉर्चर किया जा रहा है एक तरीके से, और हमेशा उनका अटेंशन सोशल मीडिया की तरफ बना हुआ रहता है कि पता नहीं क्या किस तरह के इन्फॉर्मेशन आ जाएगा, क्या हमको बदलाव करने की ज़रूरत पड़ेगी। अब देखिए आप लास्ट मोमेंट में हिंदी को जो शून्य किया गया, अब जो छात्र इस बार जो जैसा क्वेश्चन पूछा था हिंदी का, बहुत छा-, सारे छात्र फेल कर रहे थे। मार्क्स उनका सब्जेक्ट में बेहतर था लेकिन हिंदी में फेल कर रहे थे। स्वाभाविक है कि कट ऑफ को प्रभावित कर रहा था। अब आप हिंदी को हटा दीजिएगा तो कट ऑफ स्वाभाविक रूप से उसका कुछ न कुछ, कुछ न कुछ घट ही जाएगा। वहाँ पर बहुत छात्रों का एक्स्ट्रा राहत हो पाता जो कि अब उससे वंचित रहेंगे। तो छात्र कहीं ना कहीं इससे बिल्कुल भी संतुष्ट इस चीज़ से नहीं है। उनका कहना है कि बिल्कुल हिंदी का जो बात था वो कंटिन्यू रहना चाहिए था, क्योंकि
रहना चाहिए। सर दूसरी बात ये भी है कि जब Kkpathak जी बार बार शिक्षा में सुधार की बात करते हैं तो कहें कि अगर हिंदी को जीरो कर दिया गया तो आपके शिक्षा पर भी तो प्रभावित हो जाएगा, प्रतिभा पर प्रभावित हो जाएगा।
वो, वो, वो सब तो होना ही होना है। इसके अलावा यूँ मानिए आपकी जो छात्र हिंदी में टाइम जितना दिए, अगर थोड़ा उसमें अगर हिंदी पहले से विलोपित किया जाता तो वो टाइम अगर इधर एक्स्ट्रा देते सब्जेक्ट में तो निश्चित रूप से दो चार नंबर ज़्यादा बढ़ जाता। इसीलिए कि छात्र आक्रोश में है। इसके बाद आप देखिए कि एक बहुत बड़ा आक्रोश का कारण, अभी परसों एग्जाम हुआ है, नाइन टेंथ का मैथ कैंसिल हुआ था। ऐसा क्वेश्चन उसका पूछा है कि hundred percent post graduation level का क्वेश्चन पूछा। अरे आपको एग्जाम लिए ही तो दस पाँच परसेंट ऊपर नीचे होता तो कोई बात नहीं था, आप उस तरह से कर सकते थे। लेकिन यहाँ इतना ज़्यादा उतार, भारी उतार चढ़ाव क्वेश्चन के लेवल में, तो कहीं ना कहीं छात्र आक्रोशित इस बात को, को, को भी लेकर के हैं। अगर ऐसा ही करना है तो आप वहाँ पर दूसरा कोई मेथड अपनाइए जिससे कि बराबर किया जा सके, नॉर्मलाइजेशन प्रोसेस अपनाइए वहाँ पर।
सर इसमें एक रोकेंगे हम, क्योंकि BPSC शायद इसमें शायद लिखा था वो कि जो नाइन टू टेंथ है, जो जो जिस जिसका लेवल डिग्री होगा, जो डिग्री पर मतलब आपको ले, नौकरी लेना है, उस आधार पर उनकी क्वेश्चन होंगे।
होंगे ये बात सही है, लेकिन कहाँ रहा? एक जगह आप देख लीजिए कैसा लेवल पूछे।
ये हाँ, ये हाँ, ये कर सकते हैं, ये जस्टिफाई कर जी
इस बात को हम रख रहे हैं और स्टूडेंट यही बात बोलते हैं, ये स्टूडेंट की बात रख रहे हैं, ना कि हम अपनी सलाह दे रहे हैं।
बात करते हैं जी।
इसके अलावे भी देखिएगा और भी कुछ कुछ, अब कल्याण विभाग वाली बात ले लीजिए। पहले नोटिफिकेशन निकाला कि कल्याण विभाग से जो वैकेंसीज है वो लेट से मिला शिक्षा विभाग को, और जिसके कारण से अब वो वाला सीट जो है वो शिक्षा विभाग के अंतर्गत ही आ गया है। शिक्षा विभाग ही उसके लिए पूरी तरीके से रिस्पॉन्सिबल है। इसलिए करके उसमें दिया कि आप ये ये बदलाव कर सकते हैं। अब बाद में एक दिन के बाद फिर नोटिस निकाला गया कि पूर्ववत उसको समझा जाए, शुद्धि पत्र दिया गया। इसमें बहुत सारे छात्र अपना प्रेफरेंस जो तीन जो देना था चॉइस, उसको बदल दिए। अब वो छात्र परेशान चल रहे हैं। इसके अलावा एक मुख्य मुद्दा है, आप देखिएगा कि एग्जाम से दो दिन पहले चेयरमैन सर बाजाबता एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके सोशल साइंस के संबंध में अपनी पूरी बात को स्पष्टता के साथ रखे कि कैसे कैसे कम्बिनेशन होना चाहिए। तुरंत दूसरे दिन एक नोटिस आ जाता है कि सोशल साइंस में आपको पहले हिस्ट्री रखना है या पहले ज्योग्राफी रखना है, बाद में संबंधित सब्जेक्ट रखना है। भारी उथल पुथल किया गया। बहुत सारे दसों हज़ार बीस हज़ार ऐसे छात्र थे कि लास्ट मोमेंट में पूरी तरीके से यूट्यूब या सोशल मीडिया को बंद करके पूरी तरीके से पढ़ाई में लग गए थे कि अब इससे हमको मतलब नहीं है, अब हमको एग्जाम की तैयारी करनी है। लेकिन बाद में ये बदलाव के कारण वो उसी के हिसाब से आ, अपना वहाँ जाके कॉपी रंगे हैं और अब जाके उनको लगता है कि पता नहीं मेरा रिजल्ट क्या होगा और आयोग की तरफ से भी इसकी स्पष्टता नहीं आ रही है। तो आखिर इतनी परेशानी क्यों और इतना बदलाव क्यों? एक बार क्यों नहीं आप नियम कानून बना करके पूरी बातें क्लियर करते हैं?
हाँ, वैकेंसी आप बाद में लेते थोड़ा एक महीना लेट भी होता, उसके लिए कोई दिक्कत नहीं था, कोई दिक्कत नहीं था,
कोई दिक्कत नहीं है। तो इस कारण से लगातार छात्र परेशान चल रहे हैं और हमको लगता है कि आयोग के चेयरमैन को गंभीरतापूर्वक लेते हुए, शिक्षा विभाग को इस बात को गंभीरतापूर्वक लेते हुए जो भी महत्वपूर्ण सुझाव या स्टूडेंट हित में जो भी महत्वपूर्ण बदलाव संभव था वो निसंदेह करना चाहिए।
नहीं करना चाहिए। अब सर बात आते हैं कि जो ट्री वन के बाद जब एग्जाम हुआ तो BPSC ने एक नोटिस दिया कि जिस जिस विद्यार्थी को दिक्कत है कि वो आप अपना एक एप्लीकेशन दे करके नोटिफाई नोटिस दे सकते हैं, आप अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन जो विद्यार्थी ये समझ कर कि हमारी कमियों को मतलब हमारी जो कमी है उसको पूरा करने के लिए या सुधार के लिए उसके ऊपर कंप्लेन आ गया है, तकरीबन चार चार सौ से ऊपर सब पर किसी पर ऐसे छोड़ दिया गया है अल्टीमेटम दे करके, या किसी पर नोटिस दे दिया गया है। तो अभी क्या करेगा विद्यार्थी, अगर कुछ गलती करेगा तो
ये हमको लगता है कहीं ना कहीं थोड़ा सा सख्त हो रहे हैं यहाँ पे चेयरमैन सर। हमको नहीं लगता है कि छात्र को बहुत बातें नहीं समझ में आ रही है या संतुष्ट नहीं है तभी वो अपना प्रश्न करते हैं। तो आप छात्रों को संतुष्ट कीजिएगा कि छात्रों पर डायरेक्ट धारा लगाने की बात कीजिएगा, तो ये कहीं से भी मेरे ख्याल से मेरा अपना जो विचार है बिल्कुल भी जायज़ नहीं है। और छात्रों से को कारण बताओ नोटिस जारी किया जा रहा है, जिससे कि बहुत सारे छात्र जो कि उचित उनकी मांग होनी चाहिए, डर से वो अपनी मांग को भी नहीं रख रहे हैं।
नहीं रखेंगे।
ये बिल्कुल निराधार है।
चलिए, और आपके हिसाब से हम जानना चाहते हैं कि ट्री वन का रिजल्ट आने के बाद, ट्री वन का जो रिजल्ट है, जिस तरह से जिस तरीके से रिजल्ट आया उसमें भी बहुत सारी कमियां दिखी गई। अब उस रिजल्ट की अपेक्षा इस रिजल्ट में ट्री टू पॉइंट ओ में क्या सुधार होना चाहिए, कैसे रिजल्ट आयोग को देना चाहिए, एक आपका सजेशन।
बात नहीं नहीं बात सुधार की नहीं है। आ, आप देख रहे हैं कि T R E three point zero भी अगस्त में आनी है।
और T R E two point zero हुआ तो स्वाभाविक है कि जो टी आर ई वन हुआ था उससे टी आर ई टू में कंपटीशन लेवल मैक्सिमम बना हुआ है। तो इसलिए मेरा छात्रों से खास करके ये सुझाव है कि मोटा मोटी आपको भी अंदाज़ा हो गया है कि कट ऑफ का दायरा क्या हो सकता है। अगर लगता है कि आपको, चूँकि मुश्किल से दस परसेंट स्टूडेंट का रिजल्ट होगा, नाइन्टी परसेंट को तो बाहर ही होना है।
सर आप
अगर लगता है कि हमारा, हम इस दौर में नहीं आ पाएंगे, मुख्य धारा में नहीं आ पाएंगे, तो अभी से आपको टी आर ई थ्री के लिए लगना चाहिए, जोर कस करके अपनी जोर लगानी चाहिए। नहीं तो मे बी कि ये जो अभी गोल्डन फेज चल रहा है वैकेंसी का, इस दौर से आप बाहर हो सकते हैं।
इस दौर से बाहर हो सकते हैं। लास्ट में विद्यार्थियों को आपने सजेशन दे ही दिया। ये नवीन सर हैं और उन्होंने कहा कि आयोग के द्वारा जो कल ट्रेंडिंग था ट्विटर पर, बिहार में पूरा ट्रेंड कर रहा था ट्विटर पर, तो शायद आयोग को, शिक्षा विभाग को, चीफ मिनिस्टर को, डिप्टी चीफ चीफ मिनिस्टर को उस बात पर नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। उस बात को नोटिस लेते हुए जो जायज़ तरीका है, जो सही तरीका है, उस तरीके पर जो ट्री वन पॉइंट ओ में जो गलती हुई है उस गलती को सुधारते हुए tree one point two point zero O में सुधार करके विद्यार्थियों का रिजल्ट निकाला जाए, क्योंकि विद्यार्थी बहुत डरे सहमे हुए हैं। दूसरा नंबर यह है कि जो हिंदी पेपर को जो जीरो कर दिया गया है, तो इससे थोड़ा भी नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता है कि इससे बिहार में जो शिक्षक का जो प्रतिभा है वो प्रतिभाशाली विद्या शिक्षक स्कूल में आने से चुक जाएंगे। मैं शंभू कुमार सेल्फी कैमरा के साथ पटना। अगर मैं चाहें को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thank you so much.
Live news, खबर तो पक्की है।